लोगों को ले जा रहा हूँ एक ऐसे गांव में जहां पर न रोड का ठिकाना है और न ही रास्ते का यार। यहाँ रेती हुआ करता था और मैं चढ़ जाता था वहाँ और वहाँ से भैया जाता था नीचे में। इसके साथ मैं भी बिगड़ गया हूँ। तो नमस्कार, फिर से स्वागत है एक और नई वीडियो में। दोस्तों मैं आप लोगों को ले जा रहा हूँ एक ऐसे गांव में जहां पर न रोड का ठिकाना है और न ही रास्ते का यार। और गांव बहुत खूबसूरत है, वो भी छोटा सा गांव है, बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। तो दिखाऊंगा जाने वाली रोड को, जहां रोड ही नहीं है, khet से आपको जाना पड़ेगा। ठीक है, चलिए दिखाता हूँ। दोस्तों जैसे कि आप देखेंगे ना तो ये है कंपनी वाली गाँव, ठीक है। और ये जो गाँव है ना भैया, इस तरह से यहाँ का रोड है यार, देख सकते हैं। मतलब अभी तो ये गर्मी का सीजन है ना, तो यहाँ आप आ जा सकते हो, लेकिन बरसात के दिन में मतलब ये गांव से ही कर जाता है। और अगर रास्ते की बात करें तो देखिए ये इस तरह से है। ये जितने भी मतलब दिख रहे हैं ना, पूरा khet है। और बरसात के दिनों में इसमें जब फसल लग जाता है, धान वगैरह बुआई हो जाता है ना, तो उसके बाद फिर ये जो गांव है बिल्कुल कर जाता है बाकी गांव से। तो दोस्तों जैसे आप देखेंगे ना तो चारों तरफ आपको khet ही khet नजर आएगा। और ये वाली जो रोड है ना, यही रोड से लोग आते और जाते हैं। और गांव का नाम बता दूं दोस्तों, ये गांव है kesdabri गांव, जो जिला मुख्यालय baloda bazar से लगभग 7 किलोमीटर दूर धाबाजी का आश्रित गांव है। तो इस तरह से यहाँ का जो सिचुएशन है या कहा जाए तो यार रास्ता ऐसे दिखाई पड़ता है। और सामने देखेंगे तो गांव है सामने में। तो ये पहुंच गए रोड में। और इधर देखिए एक khet और ये रास्ता खत्म। और आसपास में ना सबसे खूबसूरत गांव है, प्यारा सा गांव है, बहुत छोटा सा गांव है और इसमें बस एक ही गली है। दिखाऊंगा आप सभी को, देखते रहिए। देखिए अगल बगल बस में घर बस है और बीच में ये रास्ता हो गया। और ये हो गया दोस्तों गांव का एंड। तो जैसे आप सामने देखेंगे ना तो ये है यहाँ का तालाब और ये है दोस्तों गांव का व्यू, जैसे कि आप देख पा रहे हैं।
देखिए, तो इस तरह से यहाँ की जो खूबसूरती, गांव की खूबसूरती है वो आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। तो दोस्तों जैसे कभी आप इस गांव में घूमने के लिए आते हैं ना, तो भैया इधर से जैसे आएंगे तो उधर तो रास्ता नहीं मिलेगा, लेकिन ये वाली जो रोड है ना ये आपको मेन रोड में पहुंचा देगा, जो baloda bazar जाती है और आपका निपनिया वाली। तो यहाँ का जो व्यू है इस तरह से, अगर आप आना चाहें तो भैया यही वाली रोड से आ सकते हैं और सामने रोड से आप नहीं आ सकते बरसात के दिन में। अगर गर्मी के दिन में आना चाह रहे हैं तो गर्मी के दिन में आ सकते हैं, लेकिन बरसात के दिन में नहीं आ सकते। तो दोस्तों ये है अपने मामा का प्लॉट। जैसे कि आप इधर से देखना चाहेंगे ना तो भाई साहब लगभग 5-6 एकड़ के आसपास में है। और यहाँ के बारे में आप लोगों को बता दूं तो यार यहाँ जो है ना भाई <laughs> एक ज़माने में मैं यहाँ 24 घंटा रहा करता था। पहले यहाँ ना साग सब्जियाँ और धान वगैरह बोआते थे ना, तो मैं यहीं रुक जाया करता था। और यहाँ पे जो है भाटा वगैरह या तो फिर भाटा हो गया, भिंडी हो गया, आपको टमाटर वगैरह हो गया, ये सब यहाँ पे लगाते थे। और यहीं पर मैं रखवाली करता था। और ये कब की बात है, सन 2003 के, हाँ 2003 के आसपास में। तो गर्मी की छुट्टी रहता था तो भैया यहीं आके अपन अड्डा बना लेते थे। और जैसे आप ये देख रहे हैं ना, तो इसमें कूद कूद के नहाते थे और bor लगा हुआ है पूरे। तो इस तरह से यहाँ मज़ा ही कुछ अलग रहता था यार। अभी तो ये घर जो है जर्जर टाइप का हो गया है, पहले सही था। और पहले मस्ती क्या करते थे, यहाँ रेती हुआ करता था और मैं चढ़ जाता था वहाँ, और वहाँ से भैया कूद जाता था नीचे में। मतलब कहा जाए तो एक पहले का जोश ही अलग था यार। और इस गांव के बारे में और बता दूं, यहाँ जितने भी लोग हैं ना लगभग सभी जानते हैं। अब जो पहले बच्चे थे वो तो बात ही अलग उन लोगों का, अब बड़े हो गए वो तो पहचानते नहीं, लेकिन बाकी और है तो लगभग सभी पहचानते हैं अच्छे खासे। तो बहुत खूबसूरत गांव है यार ये, अच्छा भी लगता है, शांत एरिया है, शांत माहौल है, खूबसूरत सा जगह है। तो इस तरह जो है यहाँ का कहानी है और व्यू है दोस्तों। जैसे देखेंगे आप सामने तो भैया ये पेड़ ना उस समय बहुत छोटा छोटा था, अब तो बहुत बड़ा बड़ा हो गया पेड़। और जितने भी देख रहे हैं ना सब में गेहूं लगता था गर्मी के दिन में गेहूं, और ये इसमें जो है ना इसमें लगता था सब्जियां।
तो फिलहाल इसमें एक काम होने वाला है, जो तार देख रहे हैं ना वो ढीला हो गया, तो इसको खींचने वाले हैं। और अपने मिस्त्री साहब आए हैं, जैसे कि पिछले वीडियो में आप लोग देखे होंगे इसको। और यार ये इसका मेन जो गंदी आदत है ना गुटखा खाने का, इसके साथ मैं भी बिगड़ गया हूँ। <laughs> और देखो एक बंदा वहाँ पे चढ़ा है भाई साहब,
कहाँ बनते सीताराम यहाँ?
कहाँ डमरू बनवा है?
हाँ।
ये तो वेल्डिंग दुकानों बन जाता ही है।
मोर बनाबे क्या?
<laughs>
हाँ। बता दात ना वो कहाँ से घर घर घूमत रही।
सीधे के रे तो हम सीधे ज्यादा उपयोग करबे नहीं करें हम ओके नाम से।
तो ये है दोस्तों तालाब यहाँ का, तो चलिए दिखा देता हूँ यहाँ का तालाब। और यहाँ का जो तालाब है ना भाई साहब <laughs> ऐसे ही रहता है यार। यहाँ पर ये bor लग गया है ना, उसके वजह से इसमें पानी कुछ कुछ दिखाई दे रहा है, नहीं तो पहले बिल्कुल सूखा रहता था और इसी में हम लोग क्रिकेट खेलते थे। देखिए, और इधर फिलहाल चल रहा है इन लोगों का काम। तो आज की वीडियो को बस यही ख़त्म करते हैं दोस्तों, मिलते किसी और नई वीडियो में किसी और नई जगह पे। तब तक जय हिंद, जय भारत, जय chhattisgarh.